आज जिस फोन के बारे में हम बात करने वाले हैं वो इन दिनों बहुत चर्चाओं में हैं अब आप पूछेंगे क्यों क्यों क्योंकि in India POCO X series finally आज इंडिया में लोंच हो रही है और इस सिरीज में दो स्मार्टफोन लोंच किये जाएंगे जिस में POCO X6 और POCO X6 PRO स्मार्टफोन है प्रो वर्जन में आपको HyperOS देखने को मिलेगा इस ओप्रेटिंग सिस्टम में फोन फास्ट तरीके से काम करेगा और प्रफोर्मेंस को इन्हांस करेगा इसके इलावा इसमें AI, इंट्रिग्रेशन, क्रोस डिवाइस किनेक्टिविटी बहतर प्राइवेसी और सिक्योर्टि जैसे कई फीचुस देखने को मिलने वाले है तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत ग्रेटफुल होने वाली है क्योंकि आपको फोन का फॉर्स्ट इंप्रेशन और अन्बॉक्सिंग देखने को मिलने वाली है यहां तो नाजवाब experience मिलेगा रिक्वेस्ट आपसे वीडियो को यहन तक जरूर देखना यह स्मार्टफोन चाइना में लॉंच हुए रैडबी के 70E का री ब्रैंडेट वर्जन है जिसे इंडिया में फोको एक्सिक्स प्रो के नाम से लॉंच किया गया है फाइनली बात करते हैं बाक्सिंग की यह है पोको एक्सिक्स प्रो का वाक्स जिसे ओपन करने पर हमें मिलता है एक्सी में जेक्टर टूल यूजर मैनूल एक ब्लैक कलर में रबर्ड वाला सोफ्ट केस नन वाइट कलर में क्रीमी स्मूध स्मार्टफोन और 90 वाट का चार्जर वे टाइप सी केबल दिया गया है फोन का जो लुक है वो बहुत ये अट्रेक्टिव और गुर लुकिंग है बैक साइड में ट्रिपल कामरा और फ्लेश टैट देखने को मिलती है साथ में साइड में पावर बटन और वोल्लिम रोप कर दिये गए है फोन का जो वेट है 200 ग्राम का है और थिकनेस 8.1 mm की दी गई है और ये स्मार्टफोन ब्लैक और येलो धूग अदर आप्शन के साथ इंडिया में लॉँच होगा अब बात कर लेते हैं फोन के अधर फीचर्स की तो इस फोन के अंदर 6.67 इंच का 1.5 के ल्टी पीएस स्क्रीन देखने को मिलेगा 120 होस रिफ्रेस रेट के साथ आता है कॉर्नी गोरीला ग्लास का प्रोटेक्शन दिया गया है साथ में अठारा सुनीट्स की मैसिव ब्राइटनेस देखने को मिल जाती है परफॉमेंस वाइस इंडिया का ये पहला ऐसा स्मार्टफोन होगा जिसमें बीडिया टेक डैमन्सीटी 8300 वाला अल्ट्रा प्रोसेसर दिया गया है LPDDR 5X RAM and UFS 4.0 storage मिलता है और Poco X6 Pro में 92 score 1.5 million से भी जादा हो सकता है तो डेफिनेटली इस फोन को as a gaming smartphone कंसीडर कर सकते है जो की occupied with the wild goose 2.0 gaming optimization है और heat management के लिए 5000 mm2 weapons jamber दिया गया है और ये जो variant है 12GB RAM और 5000 12GB built-in storage देखने को मिलेगा camera performance की बाद करें तो 64 megapixel का primary sensor यहां देखने को मिल जाता है 8 megapixel का ultrawide angle lens है और 2 megapixel का micro दिया गया है फोन के अंदर 5500 mmHC big battery देखने को मिल जाते है with 90 watt fast charging adapter इस smartphone की जो कीमत है वो 25 से 30,000 रुपे की बीच में हो सकती है और यह दोने smartphone flip card के platform पे देखने को मिल सकते हैं आपको सु वैस कैसी लिए आपको Poco X6 Pro series डिफिनेकली आपको फोन पसंद आया होगा comment section में बताएं और क्या features इसमें add on हो सकते थे बगर जाने से पहले चैनल को subscribe और वीडियो को like and share जरूर करें